और अब अमेरिकी चुनाफ से जुड़ी एहम खबरे देखिए मिस्टर वर्सुस माडम प्रेसिडेंट टॉप नाइन में चुनाफ प्रचार के दौरान इस्राइल एरान योद पर टिपणी करते हुए अमेरिका के पूर राश्रपती ट्रॉंप ने हैरिस पर तंज कसा मिशिगन में एक राली के दौरान उन्होंने कहा कि हमारी सामने संकट की घड़ी है मेडली सुझल रहा है और कमला हैरिस पार्टी में व्यस्ती है इसराइल एरान संगषपर मिशिगन राली में उपर राश्रपती कमला हैरिस ने बड़ा बयान दिया उन्होंने बहुत मजबूती से एरान को रोकने की वकालत की और कहा कि अमेरिका हर हाल में एरान के किसी भी हमले के खिलाफ इसराइल की रफशा करेगा अमेरिका में राश्रपती चुनाव 5 नवंबर को है लेकिन उससे पहले ही 36 राज्यों के करीब 30 मिल्यन लोग मेल इन बोटिंग से अपना मतदान डाल चुके है अमेरिका में ये परंपरा कोरोना काल से शुरू हुआ था सूत्रों के मताबिक टरंप और कमला हैरिस के बीच करीबी मुकाबला है वर्जिनिया के फेरफैक्स काउंटी में शुरुआती मतदान केंद्रों पर बड़ी संख्या में लोग मतदान कर रहे हैं ये परंपरागत रूप से डेमोक्रेटिक शेत्र है इस दोरान डेमोक्रेट और रिपबलिकन दोनों पार्टियों के समर्थकों ने केंद्रों के बाहर बूत स्थापित किये जहां वे मतदाताओं को वोटिंग से जुड़ी जानकारी देते दिखे जॉर्जिया के केंद्रे चुनाव आयोक के अधकारिक वेबसाइट के हवाले से बड़ा दावा है जॉर्जिया में 68.69 प्रतीशत मत पातरों की गिनती के साथ से सत्तारूड पार्टी जॉर्जिया ड्रीम को 52.94 प्रतीशत वोट मिले हैं इसके बाल सबसे जादा मत यूनिटी नाशनल मूव्मेंट को मिले है जॉर्जिया की सत्तारूड पार्टी जॉर्जिया ड्रीम ने जीत का जशन मनाते हुए कहा कि वो संसद्य चुनाव के अधकारिक नतीजों में आगे चल रही है देराद तिबलिसी में पार्टी लीडर्स ने अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए कहा कि ये चुनाव यूरोप का भविश्य तै करेगा जॉर्जिया में तमाम विपक्षी पार्टी ने कई मतदान केंद्रों पर धंदली के आरोप लगा है सोशल मीडिया पर एक विडियो शेयर कर ये दावा किया गया कि परवेशिकों की लापरवाही की कारण हजारों वोट फर्जी पड़े माने उली में एक युवक कई मतपात्रों को एक बकसे में भरता हुआ दिखा जौर्जिया वोटिंग के दौरान धंदली के आरोप लगने के बाद आंतरिक मंत्राली ने जौंच के आदेश दे दिये हैं केंद्रिय चुनावायोग ने भी कहा कि जांच रिपोर्ट के आधार पर अगर शुकायत सही पाई गई तो सभी परणाम अवैद घोशित किये जाएं